हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? हमें उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत बढ़िया चल रही होगी, ठीक है। आइए डिस्कस करते हैं नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की मैथ्स की प्रैक्टिस, ठीक है। प्रैक्टिस स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा आपको एक जानकारी दे दें। अगर आप उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार या उत्तर प्रदेश के किसी भी ज़िले से हैं और आप नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं या आपके परिवार में कोई बच्चा तैयारी करना चाहता है, तो हमारे यहाँ हॉस्टल है। आप हमारे यहाँ बच्चों को एडमिशन दिलाइए, रहने खाने की बढ़िया व्यवस्था है और नवोदय विद्यालय की तैयारी वहाँ पर होती है। पूरा माहौल जो है ना वो नवोदय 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 का ही है। तो नवोदय स्पेशलाइज्ड है ये हॉस्टल, जहाँ पे केवल नवोदय के बच्चे ही रहते हैं, ठीक है। बढ़िया खेलने कूदने की व्यवस्था है, सभी प्रकार की गेम्स हम लोग कराते हैं। खो खो है, <clears throat> कबड्डी है, क्रिकेट है, चेस है, कैरम है, इंडोर और आउटडोर गेम्स सारी खिलाते हैं बच्चों को। स्पोर्ट्स भी और एजुकेशन भी एक साथ हॉस्टल में सब उपलब्ध है, ठीक है। तो अगर आप या आपके आसपास कोई भी बच्चा है जो कक्षा थ्री में, क्लास थर्ड में, फोर्थ में या फिफ्थ में पढ़ रहा है, तो उसको जल्द से जल्द हॉस्टल में एडमिशन कराएँ, क्योंकि बच्चों को तैयार कराने में कम से कम एक साल तो लग ही जाता है। तो ऐसा ना करें कि जब बच्चा पाँच में आ जाए फिर तैयारी कराएँ, तो समय हमें कम मिलता है। बेस मजबूत करना पड़ता है। जो बीस सवाल मैथ के हैं ना, ये बच्चों को सिखाने में समय लगता है। तो हम आपको ये सलाह देना चाहेंगे कि बच्चे की तैयारी क्लास थर्ड से ही शुरू कर दो। अगर थर्ड से नहीं कर पा रहे तो फोर्थ से तो हंड्रेड परसेंट ही कर दो। अगर आप <coughs> जैसे ही वो चार में आए ना और आपने तैयारी शुरू करा दी बच्चे की, तो वो बच्चा हमेशा हंड्रेड परसेंट नवोदय पास हो जाएगा, ठीक है। तो नवोदय विद्यालय की तैयारी आप क्लास फोर्थ में इंटरव्यू करने से करने जैसी आए तभी स्टार्ट कर दो तैयारी करना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> हम लोग डिस्कस कर रहे हैं जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। कौन सा? प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। दो सेट ऑलरेडी हम करा चुके हैं। इन प्रैक्टिस सेट को आपको बराबर देखना है बेटा, ठीक है। हम 18 जनवरी को आपका परीक्षा है, आपकी परीक्षा है। 15, 16, 17 जनवरी तक हम ये प्रैक्टिस सेट आपको करवाएंगे, ठीक है। लगभग आपके 900 से ज़्यादा ही क्वेश्चन होंगे, यानी 45 सेट से ज़्यादा ही हो जाएंगे आपके। तो अगर आप इन 45 सेट्स को देख लेते हो ना और अच्छे से समझ लेते हो, इसी प्रकार के प्रश्न आपको परीक्षा में मिलेंगे, तो आपकी परीक्षा 100% पास होगी। क्योंकि मुख्य समस्या है मैथ। हिंदी और आकृति सभी बच्चे कर लेते हैं, अगर वो पीछे रह जा रहे हैं तो केवल किसकी वजह से? मैथ की वजह से, ठीक है। तो मैथ की समस्या हम दूर करेंगे आपकी, आपको बस हमारे वीडियो को देखना है, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, किसी किसी काम को तीन व्यक्ति, कितने व्यक्ति? तीन व्यक्ति क्रमशः बारह दिन, बीस दिन और चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। तो तीनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? अब देखो भैया, अपने पास तीन आदमी हैं। एक मान लिया हमने ए है, ए आदमी किसी काम को कितने दिन में कर रहा है? बारह दिन में कर रहा है। और बी आदमी कितने दिन में कर रहा है? बीस दिन में कर रहा है। कितने दिन में कर रहा है? बीस दिन में। और सी आदमी कितने दिन में कर रहा है? चौबीस दिन में। ठीक है, अगर काम वाला सवाल आए, क्या काम वाला सवाल आए, कार्य वाला सवाल आए, तो आपको हमेशा लासा लेना है। क्या करना है? लासा लेना है। तो आदमी ये कर रहा है बारह दिन में, बी कर रहा है बीस दिन में और सी कर रहा है चौबीस दिन में। तो सबसे पहले बेटा आपको क्या करना है, इसका लासा लेना है। ठीक है, तो लासा लेना तो आप जानते ही हो, बारह, बीस और चौबीस का क्या ले लो लासा। तो सबसे पहले किससे भाग देंगे बेटा अपन? सबसे पहले किससे भाग देंगे? दो से भाग देंगे। ठीक है, दो छक्के बारह, दो ढाई बीस और दो बारह चौबीस। फिर किससे भाग देंगे बेटा? दो से भाग देंगे, दो तिया छः, दो पंचे दस और दो छक्के बारह। फिर दो से देंगे, तीन में जाएगा नहीं, पाँच में जाएगा नहीं, दो तिया छः, पाँच में जाएगा नहीं, दो तिया छः। अब किससे देंगे भाग बेटा? तीन से, तीन एकम तीन, पाँच में जाएगा नहीं, तीन एकम। अब किससे देंगे बेटा? पाँच से, एक एक, पाँच एकम पाँच। अब इन सब का आपस में क्या कर देंगे गुणा, तो दो दूनी चार, दूनी आठ, तिया चौबीस, पंचे एक सौ बीस। तो इसका जो लासा है ना बेटा कितना आ गया? एक सौ बीस। और लासा ही एक्चुअली में क्या होता है? काम होता है। क्या होता है लासा? काम होता है। अब ध्यान देना, इसको अच्छे से समझने के लिए हम क्या करते हैं, काम को रोटी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? रोटी मान लेते बेटा, कि रोटी खाना है काम। क्या? रोटी खाना है काम। आदमी ए 120 रोटी 12 दिन में खा जाता है, एक दिन में कितनी रोटी खाएगा? आदमी ए 120 रोटी 12 दिन में खा जाता है, एक दिन में कितनी खाएगा? तो आप कहोगे सर एक दिन में ये तो 10 रोटी खाएगा। कितनी खाएगा? 10 रोटी खाएगा। आदमी बी 120 रोटी 20 दिन में खा जाता है, एक दिन में कितनी रोटी खाएगा? 20 छक्के, 20 छक्के कितना भैया? 20 छक्के कितना? 20 छक्के कितना बताइए? 20 छक्के कितना? 120। तो ये बी आदमी कितनी रोटी खाता है? 6 रोटी खाता है।
आदमी सी 120 रोटी 24 दिन में खा जाता है, एक दिन में कितनी खाएगा? 24 पंचे 120। तो ये तो था इनके काम करने का समय, इतना हमें काम करना है, ये इनके काम करने की क्षमता है। अब इसने कहा तीनों मिलके काम करेंगे तो ये 10 काम करता है, ये क्या, ये 10 काम करता है, ये 6 करता है, ये कितने करता है? 5, ठीक है, ये कितने करता है? 5। तो तीनों मिल जाएंगे तो 10 6 16 5 21 काम होगा। और करना कितना बेटा, करना कितना बताओ? करना तो 120 है। तो समय बराबर क्या होता है बताओ? समय बराबर होता है कुल काम बटे क्या, क्षमता। अब 3 से इसको काट दो, क्या 3 से काट दो, तीस आते इक्कीस और तीस चौके बारह, कितना के बेटा? चालीस बटे सात, और सात पन्ना पैंतीस, कितने बचे? पाँच। तो पाँच सही पाँच बटे सात दिन में काम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन? ये वाला, पाँच सही पाँच बटे सात हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। दो ट्रेन विपरीत दिशा में गमन करती है। क्या? दो ट्रेनें विपरीत, मतलब एक जा रही पूरब तो एक जा रही पश्चिम, ये हो गया विपरीत, ये हो गया समान दिशा, ये क्या समान दिशा, ये क्या विपरीत दिशा, ठीक है ना। तो दो ट्रेनें विपरीत दिशा में गमन करती हैं जिनकी लंबाई क्रमशः 100 मीटर और 150 मीटर है। वे एक दूसरे को 10 सेकंड में पार कर जाती है। उनकी सापेक्ष चाल देखो ध्यान से, एक ट्रेन मान लो ये है और दूसरी ट्रेन देखो ये है, ठीक है, क्लियर है। ये ट्रेन एक ट्रेन ये है और दूसरी ट्रेन ये है, ये जा रही इस तरफ और ये जा रही इस तरफ, विपरीत दिशा हो गई। अब इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है 100 मीटर, कितनी है? 100 मीटर। और इसकी कितनी है? 150 मीटर। इसकी कितनी है? 150 मीटर, है ना, कितनी है? 150 मीटर। ये एक दूसरे को 10 सेकंड में पार कर लेते हैं। कितने सेकंड में बेटा? 10 सेकंड में ये लोग पार करते हैं। ध्यान देना, जैसे ये बिल्ली है, ये कुत्ता है। अब बिल्ली कुत्ते को कब जल्दी पकड़ेगी? जब ये लोग एक दूसरे के पास आएंगे तब पकड़ेगी, या बिल्ली आगे आगे और कुत्ता पीछे पीछे। तो ये समान दिशा रहेगी तो ये इसको, ये इसको लेट पकड़ पाएगा। और कुत्ता बिल्ली की तरफ, कुत्ते की तरफ बिल्ली और बिल्ली की तरफ कुत्ता, तो जल्दी मुलाकात होगी। यानी विपरीत दिशा में चालें ज़्यादा हो जाती है तो विपरीत दिशा में चाल जुड़ती है और समान दिशा में चाल घटती है। इस बात को याद रखना, विपरीत दिशा में चालें घटती जुड़ती हैं और समान दिशा में चालें घटती हैं। क्या? विपरीत दिशा में चालें जुड़ती हैं और समान दिशा में चालें घटती हैं। तो ये कैसी दिशा है? विपरीत। तो चाल क्या होगी? जुड़ेगी। मान लो इसकी चाल एक्स है, इसकी क्या है? वाई है। तो जो कुल चाल हो जाएगी वो क्या हो जाएगी? एक्स प्लस वाई हो जाएगी। क्या हो जाएगी? एक्स प्लस वाई। तो हम जानते हैं चाल बराबर क्या होता है बेटा? दूरी बटे समय। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। अब इन दोनों को एक दूसरे को पार करने में जो लगा समय है ना, वो इनकी लंबाइयों की वजह से लगेगा। तो दूरी के स्थान पे क्या रख देंगे? दूरी के स्थान पे क्या रख देंगे? दोनों ट्रेनों की लंबाई का जोड़। और नीचे क्या कर रख देंगे? पार करने में लगा समय। तो ये कितना हो जाएगा? ढाई सौ। और बटे कितना? दस। तो ज़ीरो ज़ीरो कट गया। तो चाल कितनी आ गई? पच्चीस मीटर पर सेकंड। कितनी आ गई? पच्चीस मीटर पर सेकंड। अब ऑप्शन पे जाओ। ऑप्शन में लिख रखा है चाल किलोमीटर प्रति घंटा में। हमारा उत्तर किसमें आया? मीटर पर सेकंड में। तो आपको बता दें कि अगर चाल मीटर प्रति सेकंड में हो, चाल किसमें हो? मीटर प्रति सेकंड में हो और किलोमीटर प्रति घंटा में बनाना हो, तो आपको क्या करना है? अठारह बटे पाँच से गुणा कर देना है। और अगर चाल किलोमीटर प्रति घंटा में हो और मीटर पर सेकंड में बनाना है तो क्या कर देंगे बेटा? पाँच बटे अठारह से गुणा। तो हमारी चाल किसमें है? पच्चीस मीटर पर सेकंड में है और मीटर पर सेकंड से किलोमीटर बनाना है तो अठारह बटे पाँच से गुणा। तो इसमें क्या कर देंगे? अठारह बटे पाँच से गुणा, तो पचम पच्चीस और अठारह पंचे नब्बे। तो कितना आंसर? नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। तो कौन सा ऑप्शन? दूसरा ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। कौन सा? दूसरा ऑप्शन हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब चलते अगले सवाल की तरफ। ये देखो, इस तरह का एक सवाल आएगा, आप ध्यान देना इसको। ये बहुत सरल सवाल होता है, केवल इसमें जोड़ना है आपको। क्या करना है? जोड़ने वाला सवाल है जी। यहां देखो, प्रत्येक पंक्ति स्तंभ विकर्ण। क्या? प्रत्येक पंक्ति स्तंभ और विकर्ण का योग समान है। मतलब ये क्या है भैया? पंक्ति है। ये क्या स्तंभ है? ये विकर्ण है। ऐसे ये वाली स्थिति कैसी? विकर्ण है, ये विकर्ण है, ये पंक्ति है, ये क्या है? स्तंभ है, ऐसे। ठीक है, तो क्या है? योग समान है। मतलब चाहे ऐसे जोड़ो, चाहे ऐसे जोड़ो, चाहे ऐसे जोड़ो, जोड़ कैसा है? समान है। तो आप जोड़ दो, जहां पे सारे अंक दिए हैं वो जोड़ना है। देखो यहाँ नहीं दिया, यहाँ नहीं दिया, यहाँ नहीं दिया, यहाँ नहीं दिया, यहाँ दिया है, तो इनको जोड़ दो आप। ठीक है, तो सात प्लस दो और प्लस तीन तो सात और दो नौ तीन बारह। तो जोड़ कितना हो रहा है बेटा? बारह हो रहा है। यानी चाहे ऐसे जोड़ो ऐसे जोड़ो ऐसे जोड़ो, जोड़ कितना हुआ? बारह होना चाहिए। अब देखो तो हम क्या करते हैं? सबसे पहले इसको जोड़ते हैं। तो ए प्लस ज़ीरो प्लस सात क्या होना चाहिए? बारह। तो ए प्लस ज़ीरो कितना हो जाएगा? ए और ए प्लस सात बराबर बारह। सात वहाँ पहुँच जाएगा तो सात कैसा हो जाएगा बेटा? माइनस का। तो बारह में से सात गए पाँच। तो ए का मान कितना आ गया बेटा बताओ? इसका मान आ गया पाँच। अब आप ऐसे में जोड़ो, जोड़ तो बारह ही है तो पाँच प्लस छः प्लस डी, है ना? पाँच प्लस छः और प्लस डी, ये कितना होना चाहिए बेटा? बारह। पाँच प्लस छः प्लस डी बारह होना चाहिए, है ना? अब देखो <clears throat> तो छः और पाँच ग्यारह प्लस डी बराबर बारह। तो बारह में से ग्यारह गए, एक बचा। तो डी का मान कितना आ गया बेटा? एक आ गया, है ना? तो यहाँ डी का मान क्या रख दो? एक। अब ऐसे में जोड़ दो तो एक प्लस सी प्लस तीन, है ना? क्या एक प्लस सी प्लस तीन तो वन प्लस सी प्लस तीन बराबर कितना होना चाहिए? बारह। एक और तीन कितना होता है? चार। एक और तीन कितना होता है? चार। तो सी प्लस चार बराबर बारह। चार वहाँ पहुँच जाएगा तो कैसा हो जाएगा? माइनस का। तो बारह में से चार गए कितने बचे? आठ। तो सी का मान कितना आ गया? आठ। तो इसका मान कितना हो गया? आठ। ठीक है, ए का आ गया, सी का, अब अच्छा बी का, तो ऐसे में जोड़ दो। अब आठ में कितना जोड़ देगी बारह हो जाए तो बी का मान कितना आ जाएगा भैया बताइए? <clears throat> चार, ज़ीरो, क्या ज़ीरो प्लस बी प्लस आठ बराबर कितना? बारह। ज़ीरो प्लस बी बी होगा, आठ वहाँ जाएगा तो कैसा हो जाएगा? माइनस का। बारह में से आठ का कितने बचे? चार। तो बी का मान कितना आ गया? चार। तो ए का मान कितना भैया? पाँच है। ए का मान पाँच है। बी का मान कितना है? बी का मान चार है। सी का मान कितना है? आठ है। और डी का मान कितना है? एक है। तो पाँच इसी सीक्वेंस में उसने कहा ए बी सी डी, तो इसी सीक्वेंस में उत्तर देना। ए का मान पाँच, बी का मान चार, सी का मान आठ, इसका मान एक। तो पाँच चार आठ एक जिसमें होगा वही उत्तर होगा। तो पाँच चार आठ एक सी में है। उसी सीक्वेंस में ही उत्तर देना है, परीक्षा में गलती नहीं करना, ध्यान से उत्तर लगाना है आपको। अब आपका कहीं एक दो चार पाँच आठ आ गया तो कहीं भी लगा दिया आप, सब में पाँच चार आठ एक है। देखो सीक्वेंस से उत्तर लगाना, कैसे? सीक्वेंस, ठीक है। बहुत सरल सवाल है ये, केवल जोड़ना आना चाहिए आपको। अगला सवाल, देखिए सरल कीजिए, चवालीस, चार सौ चवालीस, चार हजार चार सौ चवालीस प्लस क्वेश्चन मार्क बराबर इतना, यानी इसके स्थान पे क्या कर दें कि ये जोड़ कितना हो जाए, चार हजार नौ सौ चौरानवे। तो हम इसको इस स्थान पे क्या मान लेंगे अपने मन से, मान लेंगे जी कितना है, एक्स है, कितना है, एक्स है। तो चवालीस प्लस चार सौ चवालीस प्लस चार हजार चार सौ चवालीस प्लस एक्स बराबर चार हजार नौ सौ चौरानवे, है ना। अब इनको पहले क्या करो भैया, जोड़ दो, है ना, क्या करो, जोड़ दो। तो चार हजार चार सौ चवालीस प्लस चार सौ चवालीस और प्लस चवालीस, तो चार तिया बारह की दो हासिल एक, चार ती बारह और एक तेरह हासिल एक, चार चार आठ और एक नौ, ये कितना चार हजार नौ सौ बत्तीस, तो ये कितना हो गया चार हजार नौ सौ बत्तीस प्लस कितना एक्स बराबर चार हजार नौ सौ चौरानवे, ये वहां पहुंच जाएगा। तो एक्स बराबर चार हजार नौ सौ चौरानवे माइनस चार हजार नौ सौ बत्तीस, ठीक है। चार हजार नौ सौ चौरानवे से चार हजार नौ सौ बत्तीस घटा दो आप, है ना, चार हजार नौ सौ चौरानवे माइनस चार हजार नौ सौ बत्तीस, चार में से दो गए बेटा दो बचे, नौ में से तीन कितने बचे छः, नौ में से नौ का जीरो, चार में चार का जीरो, कितना बचा उत्तर बासठ। तो हम क्या कह देंगे, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बासठ, यानी कि इस प्रश्न चिन्ह के स्थान पे हम क्या रख देंगे, बासठ रख देंगे, तब जाके इन सब का जोड़ कितना हो जाएगा चार हजार नौ सौ चौरानवे। तो कौन सा उत्तर लगा देंगे हम, सी वाला हम क्या करेंगे उत्तर टिक कर देंगे। क्लियर है, ठीक है। अब अपन आगे चलते हैं। राम, श्याम एवं रूपचंद की औसत आयु छियालीस वर्ष है। यदि राम और श्याम की आयु का योगफल 104 है तो रूपचंद की आयु कितनी है? देखो औसत तीन व्यक्तियों का औसत कितने का, तीन का औसत, राम, श्याम और रूपचंद। तो देखो राम, राम प्लस श्याम और प्लस रूपचंद, औसत क्या होता है, पदों का योग बटे पदों की संख्या। इनका औसत कितना दिया बेटा, छियालीस दिया है ना। तो राम प्लस श्याम प्लस क्या, श्याम प्लस रूपचंद प्लस, तो छियालीस गुणे कितना हो जाएगा जी, तीन हो जाएगा। अब देखो इसने बोला राम और श्याम की आयु का योग 104 है, यानी इन दोनों की जोड़ कितना है, इन दोनों का जोड़ कितना है, 104 है। तो यहाँ क्या रख दो 104 प्लस क्या, रूपचंद, अब छियालीस गुणे तीन तीन अठारह, हासिल एक, तीन चौकी बारह और एक, तेरह। अब एक सौ चार वहां पहुंच जाएगा तो रूपचंद की आयु कितनी आ जाएगी? एक सौ अड़तीस माइनस एक सौ चार, ठीक है। तो सौ से सौ कट जाएगा, अड़तीस में से चार कितने बचे? चौंतीस। तो क्या उत्तर? चौंतीस उत्तर। तो कौन सा ऑप्शन? डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बात समझ पर औसत दिया है तो पदों की संख्या से गुणा करते हैं तो योगफल आ जाता है, ठीक है। तो क्या होता है? योगफल आ जाता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या है? जयंत ने अपने धन का दो बटे सात भाग कविंद्र को दिया। क्या? किसने दिया भैया? देखो किसने दिया? जयंत ने दिया कविंद को, और कविंद ने दिया किसको? रविंद्र को। तीन आदमी हैं, जयंत ने कविंद को, कविंद ने रविंद्र को, और रविंद्र को मिले कितने हैं? एक हजार सात सौ साठ। तो उसने पूछा जयंत के पास कितना धन था? तो क्या करेंगे? मान लेंगे कि जयंत के पास एक्स रुपया थे। कितने थे? एक्स रुपया थे। जयंत ने अपने धन का का माने गुणा दो बटे सात भाग किसको दिया? कविंद को। और कविंद को तो इतना धन कविंद को मिल गया, तो इसका चार बटे पांच भाग किसने किसको दिया? रविंद्र को। और रविंद्र को मिला कितना है? सत्रह सौ साठ। तो चार दूनी आठ और सात पन्ना पैंतीस, है ना, सात पन्ना पैंतीस, ठीक है जी, बराबर सत्रह सौ साठ। क्रॉस मल्टीप्लाई है ना, तो सत्रह सौ साठ, ये पैंतीस कहाँ चला जाएगा? ऊपर। भाग में होता है तो गुणा में जाता है, गुणा में होता है तो भाग में जाता है। आठ से गुणा कर दो, भाग दे दो, आठ दूनी सोलह और आठ दूनी सोलह, जीरो। अब दो सौ बीस गुणे कितना? पैंतीस। दो सौ बीस गुणे कितना? पैंतीस। तो देखो जीरो का जीरो, पैंतीस दूनी सत्तर की जीरो हासिल सात, पैंतीस दूनी सत्तर और सात सतहत्तर। तो कितने रुपए मिले रविंद्र को? जयंत के पास कितना धन था? सतहत्तर सौ था। कितना आंसर? सतहत्तर सौ रुपये। क्लियर है भैया? कितना रुपए? सतहत्तर सौ रुपये। कितना? सतहत्तर सौ रुपये। किसके पास थे ये? ये जयंत के, जयंत के पास थे, ठीक है। समझ पा रहे भैया बात? ठीक है। अब अपन आगे चलते हैं। किसी वस्तु को नौ सौ रुपये में खरीद कर कितने में खरीदा? कितने में खरीदा? देखो नौ सौ में खरीदा है और एक सौ अस्सी के लाभ पे बेचा है। नौ सौ में खरीदा यानी अपन ने नौ सौ रुपये खर्च करे और एक सौ अस्सी का लाभ कमा लिया, यानी बेचा जब उसको तो एक सौ अस्सी रुपये हमने कमा लिए। इसका मतलब नौ सौ रुपया प्लस एक सौ अस्सी रुपये में माल को बेचा। और उसने कहा लाभ प्रतिशत कितना? तो देखो बेटा लाभ प्रतिशत का जो सूत्र होता है उसको याद करो आप। लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे क्या?
क्रय मूल्य और गुणा कितना? सौ। लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य और गुणा कितना? सौ। इसको याद कर लो आप, ठीक है? तो लाभ प्रतिशत बराबर कितने का लाभ पे बेचा? 180 पे बेचा। क्रय मूल्य कितना है? 900 है और गुणा कितना? सौ। ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, है ना? और अठारह पंचे नब्बे और पांच दूनी दस, तो कितने प्रतिशत उत्तर? बीस प्रतिशत। तो कौन सा ऑप्शन? दूसरा उत्तर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है जी, क्लियर है। पांच बटे आठ, दो बटा तीन, सात बटा नौ, तीन बटे पांच, चार बटे सात में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? देखो इसकी आज एक बहुत धांसू ट्रिक दे रहे हैं आपको हम, ध्यान समझना हमारा कॉन्सेप्ट। पांच बटे आठ, दो बटे तीन, सात बटे नौ, तीन बटे पांच और चार बटे सात। इससे धांसू ट्रिक नहीं मिलेगी आपको। अब यहाँ एक तरीका तो अब क्या मिलेगा आपको, गिलासा ले लो या भाग दे दो, इन दोनों के अलावा देखो तरीका क्या है। अगर उसने पूछा सबसे बड़ी, क्या पूछा? सबसे बड़ी भिन्न पूछी। अगर सबसे बड़ी भिन्न पूछी तो उत्तर बड़ी होगा, छोटी नहीं होगा। तो इस भिन्न में छोटी हम हटा देंगे। अब हम छोटी बड़ी पता कैसे करें जल्दी में? तो देखो टेक्निक क्या है, बहुत साधारण टेक्निक है, मजेदार टेक्निक है। इसका इसमें गुणा करो, इसका इसमें करो, ती ती पांचे पंद्रह, आठ दूनी सोलह। तो इन दोनों में कौन बड़ी? ये बड़ी, तो ये उत्तर नहीं हो सकता। छोटी हटाते जाओ, बड़ी पूछा छोटी हटाते जाओ, बड़ी पूछा छोटी हटाते जाओ। नौ दूनी अठारह, तीस सात इक्कीस, तो ये भी उत्तर नहीं हो सकता। पांच सत्ते पैंतीस, नौ तीन सत्ताईस, पांच सत्ते पैंतीस, ये बड़ा है तो ये उत्तर नहीं हो सकता। सात सत्ते उनचास, नौ चौके छत्तीस, सात सत्ते उनचास, नौ चौके छत्तीस, उनचास छत्तीस, उनचास बड़ा, ये नहीं हो सकता, तो ये बचा। तो सात बटे नौ उत्तर, कौन सा? सात बटे नौ उत्तर। समझ में आई टेक्निक कि नहीं आई? क्लियर है कॉन्सेप्ट? आगे चलते हैं। चार अंकीय बड़ी से बड़ी, क्या? चार अंकीय बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी संख्या का योगफल क्या होगा जो पांच सात दो आठ के प्रयोग से बनाई जा सके। तो देखो आपको बड़ी से बड़ी बनाना है और छोटी से छोटी, तो बड़ी से बड़ी बनाने के लिए बड़े अंक से शुरुआत करते हैं, बड़ी से बड़ी बनाने के लिए बड़े अंक से शुरुआत करते हैं और छोटी से छोटी बनाने के लिए छोटे अंक से शुरुआत करते हैं। तो बड़ी से बड़ी हम संख्या जब बनाएंगे तो आठ, सात, पांच और दो, और जब छोटी से छोटी बनाएंगे तो छोटे से शुरुआत करेंगे तो दो, पाँच, सात, आठ, और इनको क्या करना है? जोड़ देना है। क्या करना है? जोड़ देना है, ठीक है? तो आठ और दो दस के ज़ीरो हासिल एक, सात पाँच बारह और एक तेरह हासिल एक, सात पाँच बारह एक तेरह हासिल एक, आठ दो दस और एक ग्यारह। तो ग्यारह हज़ार तीन सौ तीस उत्तर हो जाएगा। किसमें मिल रहा है? ये दूसरा ऑप्शन मिल रहा है। तो कौन सा ऑप्शन? दूसरा हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है जी? आ रही बेटा समझ में आपको कि नहीं? देखो समझ में नहीं आए तो लेक्चर दोबारा देख लेना। दूसरी बार भी नहीं आया तो तीसरी बार देख लेना, तीसरी बार भी नहीं आए तो चौथी बार देखना, जब तक समझ में नहीं आए देखना है। ठीक है? आगे देखो। एक छावनी में 250 जवान के लिए 16 दिन का खाना था। यानी अगर 250 जवान को खाना दिया जाए तो ये कंटिन्यू 16 दिन तक खाना खा सकते हैं। तो वही सामग्री कितने जवानों के लिए 20 दिन में लिए पर्याप्त थी? मतलब अगर 20 दिन तक खाना तो कितने जवान कितने जवान खा लेंगे? तो ऐसे में क्या करो आप एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू। ढाई सौ जवान खा सकते हैं कितने दिन? सोलह दिन। तो एक्स जवान खाएँगे कितने दिन? बीस दिन, ठीक है? ज़ीरो से ये ज़ीरो कट गया, दो अट्ठे क्या सोलह और पच्चीस अट्ठे दो सौ। तो कितने दिन चलेगी? दो सौ दिन खाद्य सामग्री चलेगी। दो सौ जवान के लिए चलेगी कितने दिन? बीस दिन। दो सौ जवान के लिए बीस दिन चलेगी, ठीक है? नेक्स्ट। देखो ये फिर से घंटा घंटी वाला सवाल आ गया। फ़ेमस सवाल है। जब भी घंटा घंटी वाली सवाल आए ना तो लासा लेना है। क्या करना है? लासा लेना, उत्तर आ जाएगा। क्या? लासा लेना। घंटा घंटी वाला सवाल आएगा तो लासा लेना है, सिंपल लासा लेना है। तो तीन, चार, पाँच, छः, आठ का क्या ले लो? लासा ले लो। ये बारह बजे एक साथ बजी हैं तो तीन, चार, पाँच, छः और आठ, इनका ले लो लासा। क्या ले लो? लासा ले लो, ठीक है। दो से तीन में जाएगा नहीं, दो दूनी चार, पाँच, दो तिया छः, दो चौके आठ। फिर दो से दे दो, तीन में जाएगा नहीं, दो एकम दो, पाँच, दो दूनी चार, फिर दो से दे दो, तीन, एक, पाँच, तीन, एक। अब किससे दे दो? तीन से दे दो, एक एक, पाँच, तीन, एक। अब किससे दे दो भैया? पाँच से एक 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 और एक। दो दूनी चार तिया बारह, तिया छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी। दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस पंचे एक सौ बीस। दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस पंचे एक सौ बीस। तो एक सौ बीस आ रहा है, अब ध्यान देना, ये किसमें? मिनट में है, किसमें? मिनट में। तो 120 मिनट, तो 120 मिनट माने कितने घंटे बताओ? दो घंटे। कितने घंटे? दो घंटे। क्या भैया बात समझ पा रहे हैं आप? तो कौन सा उत्तर? दो घंटे बाद ये फिर से बजेंगे। कितने घंटे बाद? दो घंटे बाद। तो भैया समझ लेना, घंटा घंटी वाला सवाल आए तो लासा लेना है। क्या करना है? लासा लेना है, ठीक है।
देखो ये जोड़ घटाना गुणा भाग वाला सवाल। तेरह दशमलव चार चार में भाग देना है दो दशमलव चार से। जो भी रिज़ल्ट आए, इसमें भाग देना है इससे। तो ध्यान दो। सवाल क्या है? तेरह दशमलव चार चार और भागे क्या? दो दशमलव चार। ठीक है, बटे में क्या है? चालीस माइनस उनतालीस दशमलव साठ। ठीक है तो पहले इस हिस्से को हल कर लेते अपन। क्या कर लेते साइड में। तो तेरह दशमलव चार चार बटे दो दशमलव चार। देखो बेटा, दशमलव हटेगा तो यहाँ एक ज़ीरो बढ़ेगा, यहाँ दशमलव हटेगा, यहाँ दो ज़ीरो बढ़ेंगे। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया तो ये कितना बचा? तेरह सौ चवालीस बटे कितना? दो सौ चालीस। अब फिर काट दो इसको किससे? <clears throat> चार से चार छिंग चौबीस, चार तिया बारह, चार तीन बारह, चार छिंग चौबीस, तो कितना आ गया? तीन सौ छत्तीस बटे साठ। अब छह से काट दो, छह पंच तीस, छह छिंग छत्तीस, छह ढाई साठ, और दस से भाग देंगे तो पाँच दशमलव छः, कितना बेटा? पाँच दशमलव छः। तो इसकी जो उत्तर आई वो आई पाँच दशमलव छः। चालीस में से उनतालीस दशमलव साठ करें तो पॉइंट चालीस आएगा, है ना? यहाँ ज़ीरो बढ़ा सकते, कोई दिक्कत नहीं, तो पॉइंट से पॉइंट कट गया, तो पाँच सौ साठ बटे चालीस, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, चार एकम चार, चार चौके सोलह, तो क्या उत्तर आएगा? चौदह उत्तर आ जाएगा। क्या उत्तर आएगा? चौदह हमारा आंसर हो जाएगा। क्या ये बात समझ पा रहे हैं आप? ठीक है। अठारह सौ रुपये का ढाई वर्ष में मिश्र धन दो हजार दो सौ पचास हो जाता है। मिश्र धन मतलब मूलधन और ब्याज का जोड़ होता है मिश्र धन। क्या? मूलधन धन ब्याज का जोड़ क्या होता है? मिश्र धन। तो अठारह सौ रुपये का ढाई साल में मिश्र धन इतना हो जाता है। तो क्या पूछा उसने? दर प्रतिशत। तो ध्यान देना, आपको साधारण ब्याज का सूत्र याद होना चाहिए, है ना? तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। अब उसने दर पूछा तो दर का सूत्र भी याद होना चाहिए। दर प्रतिशत पूछे या दर पूछे, बात एक ही है। तो सात दर प्रतिशत बराबर क्या होता है? साधारण ब्याज गुणे सौ, साधारण ब्याज गुणे सौ बटे क्या? मूलधन और गुणे क्या? समय। ये है साधारण ब्याज का सूत्र, साधारण ब्याज की दर का सूत्र। ठीक है, क्या? साधारण ब्याज गुणे सौ बटे मूलधन गुणे समय। तो उसने पूछा है दर प्रतिशत क्या होगा। तो भैया साधारण ब्याज कितना है ये पता करना है। तो मिश्र धन कितना है? ब्याज बराबर होता है मिश्र धन माइनस मूलधन। ब्याज बराबर होता है मिश्र धन और माइनस क्या? मूलधन। तो ये कितना आ जाएगा? चार सौ पचास। तो ब्याज कितना आ गया? चार सौ पचास।
गुणे सौ और बटे मूलधन कितना है? अठारह सौ। गुणे समय कितना है भैया? ढाई साल। एक पॉइंट हटेगा तो एक ज़ीरो बढ़ जाएगा। देखो दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो भैया कैंसिल। पच्चीस चौके क्या सौ होता है? और नौ दूनी अठारह और नौ पन्ना पैंतालीस, दो दूनी कितना? चार और पाँच दूनी कितना? दस परसेंट आ गई भैया दर। तो कौन सा ऑप्शन? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समझे? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है भैया? नेक्स्ट। <clears throat> यदि ए अनुपात पाँच बराबर बी अनुपात सात बराबर सी अनुपात आठ हो तो A plus B plus C बटे ए का मान क्या होगा? तो कभी भी अगर इस तरह लिखे ना बेटा आपके सामने, क्या? कैसे लिखा देखो, ए अनुपात पाँच बराबर बी अनुपात सात बराबर सी अनुपात आठ, ऐसे लिखा। तो अनुपात का मतलब क्या होता है? बटा होता है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ए बटे पाँच बराबर बी बटे सात बराबर सी बटे आठ। और अगर इस रूप में कभी भी लिखा है ना तो नीचे वाले ही उसकी वैल्यू हो जाती है, यानी ए का मान कितना है? पाँच, बी का मान कितना है? सात, और सी का मान कितना है? आठ। बस, और उसने क्या पूछा आपसे? आपसे पूछा A plus B plus C बटे ए, क्या पूछा? A plus B plus C और बटे क्या? ए पूछा। तो ए की वैल्यू कितनी है? पाँच, बी की कितनी है? सात, और सी कितनी है? आठ, ए की कितनी है? पाँच। तो पाँच सात आठ बटे पाँच, तो पाँच सात बारह और आठ बीस और बटे कितना? पाँच, तो पाँच चौके बीस, तो कितना उत्तर? चार। तो कौन सा ऑप्शन? पहला वाला हमारा उत्तर हो जाएगा। तो हाँ देखो ए अंडर रूट है भैया, फिर एक अंडर रूट, फिर एक अंडर रूट, ऐसे अंडर रूट चढ़ा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह का सवाल आए ना आपको तो वर्गमूल पहले याद होना चाहिए। क्या होना चाहिए? वर्गमूल याद होना चाहिए। अब 144 का वर्गमूल देखो क्या, देखो इसको ऐसे लिखा है, लिख दे रहे हैं आपको क्लियरली, ऐसे लिखा है ये 248 प्लस अंडर रूट बावन प्लस अंडर रूट एक सौ चवालीस, ऐसे लिखा है ये, ठीक है। तो अब देखो इस सवाल को हमें क्या करना होता है, पीछे से हल करना होता है। कहाँ से हल करना होता है? पीछे से हल करो। तो 248 ज्यों का त्यों प्लस अंडर रूट ये बावन। अब 144 किसका अंडर रूट है भैया, किसका वर्ग है? बारह का। या एक सौ चवालीस का अंडर रूट क्या होगा? बारह होगा। क्या होगा? क्या होगा भैया? बारह होगा, ठीक है। अब बारह प्लस बावन को जोड़ो, कितना हो जाएगा ये? चौसठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा ये? चौसठ। अब चौसठ का अंडर रूट क्या होता है बताओ? आठ होता है। इसको जोड़ो तो कितना हो जाएगा ये? दो सौ छप्पन। और दो छप्पन का अंडर रूट क्या होता है? सोलह। तो कौन सा उत्तर?
सी उत्तर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है नहीं? कौन सा? सी उत्तर, ठीक है। समझ में आई कहानी? तो इस तरह का सवाल आएगा तो पीछे से हल कर देना है। कहाँ से हल करना है भैया? पीछे से, ठीक है। एक आयताकार प्लॉट की भुजाओं में पाँच अनुपात चार का अनुपात है, इसका क्षेत्रफल 500 वर्ग मीटर है, प्लॉट का परिमाप क्या है? तो पहले तो ये समझो आयत क्या होता है, है ना। देखो आयत क्या होता है, ये होती है लंबाई, ये होती है चौड़ाई। ऐसी आकृति जिसकी आमने सामने की भुजाएँ बराबर हों और कोण कैसे हों, नब्बे डिग्री हो, इसे क्या कहते हैं अपन? आयत कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं? आयत कहते हैं, ठीक है। अब आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल क्या होता है बताओ? लंबाई गुणे चौड़ाई। और आयत का परिमाप क्या होता है बताओ? दो गुणे लंबाई और धन चौड़ाई। इतने विकर्ण इसमें क्या होते हैं? बराबर होते हैं, ठीक है। अब देखो उसने लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात दिया आपको, वो कितना दिया? पाँच अनुपात चार दिया। क्या दिया? पाँच अनुपात चार। और अनुपातिक मान वास्तविक मान तो होता नहीं है, तो हम कह देंगे कि ये पाँच एक्स और चार एक्स हो गए। अब देखो क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है। तो क्षेत्रफल कितना दिया बताओ? क्षेत्रफल कितना दिया? क्षेत्रफल दिया कितना भैया? 500 दिया। और लंबाई कितनी है? पाँच एक्स। और चौड़ाई कितनी है? चार एक्स। पाँचों के कितना हो जाएगा बताओ? बीस। पाँचों कितना? बीस, ठीक है। तो 500 बराबर बीस और एक्स गुणे एक्स क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वायर, बीस आ जाएगा नीचे, या जीरो जीरो कट गया, और दो से भाग देंगे कितना? पच्चीस बार जाएगा। तो किसके स्क्वायर पच्चीस होता है भैया? पाँच का। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? पाँच। तो एक्स की पाँच आ गई तो पाँच गुणे पाँच, चार गुणे पाँच, तो पचम पच्चीस और चार पंचे बीस। तो लंबाई कितनी आ गई? लंबाई आ गई पच्चीस और चौड़ाई कितनी आ गई? बीस। और उसने आपसे क्या पूछा है? उसने क्या पूछा? उसने पूछा परिमाप। क्या पूछा है? परिमाप। तो परिमाप क्या होता है? दो गुणे लंबाई और धन चौड़ाई। तो लंबाई कितनी है भैया? पच्चीस। चौड़ाई कितनी है? बीस। और पच्चीस से बीस कितना होता है? पैंतालीस। तो पैंतालीस दूनी नब्बे। तो क्या आ गया परिमाप आयत का? नब्बे मीटर। तो क्या आंसर? नब्बे मीटर। ठीक है, ये सब मीटर में है जी, सब किसमें? मीटर में। समझ गए? <coughs> आगे चलते हैं।
एक कमरे के फर्श का परिमाप कितना है? ये 18 मीटर है। चारों दीवारों का क्षेत्रफल, कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल कितना होगा? यदि उसकी ऊंचाई, यदि उसकी ऊंचाई कितनी है? तीन मीटर है। एक कमरे के फर्श का परिमाप दिया है, उसने कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल पूछा है और ऊंचाई भी दे रखी है। तो ध्यान देना, चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है बताओ? याद है फॉर्मूला? चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर, चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर, चारों दीवारों का का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है? Two into L plus B into क्या एच। ये फॉर्मूला पहले आपको याद कर लेना चाहिए। क्या भैया? चारों दीवालों का क्षेत्रफल बराबर two into L plus B into H, ये होता है चारों दीवालों का क्षेत्रफल। अब प्रश्न में परिमाप दिया है, परिमाप का क्षेत्रफल क्या होता है बताओ? दो गुणे लंबाई और धन चौड़ाई। तो परिमाप कितना है? अठारह बराबर दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई। तो लंबाई धन चौड़ाई कितने? दो नाम अठारह। तो लंबाई धन चौड़ाई कितनी आ गई भैया? नौ आ गई। कितनी आ गई? नौ आ गई। अब उसने ऊंचाई देखो दे रखी है, कितनी है? तीन मीटर। ऊंचाई कितनी है? तीन मीटर। तो देखो ये है हमारा क्या? चार दीवाले को क्षेत्रफल। तो लंबाई और चौड़ाई की वैल्यू कितनी आ गई? नौ। ऊंचाई कितनी है? तीन। नौ तिया सत्ताईस दूनी चौवन। तो क्या आंसर? चौवन। इस सूत्र में रख दो आप, है ना? किसमें? इसमें। तो क्षेत्रफल बराबर किसका क्षेत्रफल? चार दीवालों का। दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई और गुणे क्या ऊंचाई। तो लंबाई धन चौड़ाई के मान कितना आ गया? देखो नौ आ गया गुणे नौ। ऊंचाई कितनी दी है? तीन। तो दो नौ अठारह तिया चौवन। तो चौवन मीटर स्क्वायर हो जाएगा चार दीवालों का क्षेत्रफल। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर जी कॉन्सेप्ट? अब आगे चलते हैं। नहीं समझ में आ रहा है तो उसको रिपीट कर सकते हो आप, वीडियो को बैक करके देख लो। यदि 25 बटे दो का एक्स परसेंट डेढ़ सौ है तो एक्स का मान क्या है? क्या बोला? 25 बटे दो का माने गुणा एक्स परसेंट डेढ़ सौ है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि 25 बटे दो का माने गुणा एक्स परसेंट माने एक्स बटे सौ है माने बराबर डेढ़ सौ। ठीक है, तो 25 चौकी कितना होता है भैया? सौ, और चार दूनी आठ, तो एक्स बटे आठ बराबर डेढ़ सौ। पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो कितना हो जाएगा ये? बारह सौ। तो एक्स का मान कितना आ गया? बारह सौ आ गया। कितना आ गया? बारह सौ आ गया। ठीक है जी।
पचास, देखो ये बोर्ड मास का सवाल है। तो बोर्ड मास में क्या करते हैं? पहले bracket of division multiplication addition and subtraction ठीक है? पहले क्या करते ब्रैकेट करते फिर का, फिर भाग, फिर क्या गुणा, फिर जोड़, फिर घटाना। तो ये ब्रैकेट में है तो पहले इसको खोल कर दो, इसका मान कितना हो जाएगा? दस। और पैंतीस में से दस का कितना बचा? पच्चीस। और सौ में से पच्चीस कितना बचा? पचहत्तर पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ पचास, दो सौ सत्तर। देखो ध्यान से स्टेप बाय स्टेप समझ रहे आपको। पचास प्लस ये कितना है? सौ माइनस पैंतीस माइनस तीस माइनस बीस, फिर मंझला ब्रैकेट फिर बड़ा। तो पचास प्लस सौ सौ माइनस पैंतीस। तीस में से बीस कितने बचे? दस, ठीक है। पचास प्लस सौ, पैंतीस में दस के कितने बचे? पच्चीस। ध्यान देना यहाँ पे गुणा दो भी है, ठीक है। पचास प्लस सौ में से पच्चीस के कितना? पिचहत्तर। गुणे कितना? दो। पचास प्लस पिचहत्तर दूनी कितना? डेढ़ सौ। और डेढ़ सौ पचास कितना? दो सौ। तो ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन हो गया। तो कितना आंसर? दो सौ। एक सवाल इसका आएगा सरलीकरण का, हंड्रेड परसेंट। एक हज़ार से कम कितनी संख्या ऐसी हैं जो दस और तेरह दोनों के गुणज है? ध्यान देना, दस और तेरह दोनों के गुणज। तो दस और तेरह दोनों के गुणज होने का मतलब ये है कि दस और तेरह दोनों से कटनी चाहिए। तो जो संख्या दस और तेरह दोनों से कटती है वो 130 से भी कटती है। तो 130 से कटने वाली संख्या बता, पढ़ा दो, बता दो आप। तो तेरह साते इक्यानवे, तो अधिकतम कितनी बार जा रहा पहाड़ा? सात बार, यानी सात संख्या ऐसी होंगी। कितनी? सात संख्या ऐसी होंगी। समझ गए भैया बात? ठीक है जी। अगर आपके आसपास या आपके रिश्तेदार में या परिवार में कोई भी बच्चा ऐसा है जो क्लास थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ में स्टडी कर रहा है और नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, विद्या ज्ञान आदि स्कूल में पढ़ना चाहता है, उसकी तैयारी करना चाहता है, तो उसकी प्रॉपर आपको तैयारी करनी पड़ेगी। स्कूल में रह कर के वो तैयारी नहीं हो पाएगी। उसके लिए आपको हमारे यहाँ पे हॉस्टल सुविधा अवेलेबल है कि बच्चे यहाँ पे हमारे, हम क्या करते हैं, नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल और विद्या ज्ञान इन परीक्षाओं की तैयारी करवाते हैं, प्रवेश परीक्षाओं की। हॉस्टल सुविधा उपलब्ध है। सुबह नाश्ता, लंच, शाम को डिनर, स्पोर्ट्स और कंप्लीट स्टडी, ठीक है। तो अधिक जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पर संपर्क कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। सभी को जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।